हेलो बच्चों, मैं पूजा और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज हम एमपी बोर्ड क्लास थ्री विविध प्रश्नावली सेकंड लिखित हिंदी बुक पार्ट नौ से पंद्रह, इसके क्वेश्चन आंसर हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो चलिए बच्चों, वीडियो शुरू करते हैं। बच्चों, वीडियो का फर्स्ट पार्ट मैंने बना दिया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। यह वीडियो का सेकंड पार्ट है। तो चलिए बच्चों, प्रश्न क्रमांक बारह पर आते हैं। अपने मित्र को उसके जन्मदिन पर बधाई देने हेतु पत्र लिखिए। यानी कि जो मित्र है उसके जन्मदिन है, उस पर हम बधाई देना चाहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए पत्र है छावनी इंदौर। यहाँ पे आप पता जो भी है वो लिख लीजिए, यहाँ पे दिनांक डाल लीजिए। प्रिय अतुल, असीम स्नेह मित्र, तुम्हारा पत्र मिला। पत्र पढ़कर मुझे अत्यंत प्रसन्नता हुई। मैं यहाँ सकुशल हूँ तथा आशा करता हूँ कि तुम भी वहाँ अपने परिवार के साथ आनंद में हो, आनंद से होगे। मित्र, आगामी माह की चार तारीख को तुम्हारा जन्मदिन है। आगामी यानी आने वाले, ठीक है बच्चों। अतः इस अवसर पर मेरी ओर से हार्दिक बधाई स्वीकार करो। तुम दीर्घ आयु तथा जीवन में उन्नति करो, यही मेरी शुभकामना है। दीर्घ आयु यानी बच्चों के यानी कि तुम्हारी आयु ज़्यादा हो और अपनी लाइफ में तुम उन्नति करो, ठीक है, यही मेरी शुभकामना है। तुम्हारे माता पिता को मेरा प्रणाम कहना। तुम्हारा मित्र आदित्य। ठीक है, जो पत्र लिख रहा है उसका नाम जो है बच्चों वो लास्ट में आता है। अब प्रश्न क्रमांक तेरह है बच्चों, चित्र देखकर पांच वाक्य लिखिए। ये चित्र दिया गया है, इस पे आपको पांच वाक्य बनाने हैं। तो देखिए बच्चों, इसका उत्तर इस प्रकार लिख सकते हैं हम। गांव के विद्यालय में कई छात्र अध्ययन कर रहे हैं। नंबर दो, डाकिया अपनी साइकिल के पास खड़ा होकर चिट्ठियां देख रहा है। ये डाकिया है जो, ये देखिए। नंबर तीन, विशाल बरगद के पेड़ के नीचे बनी चौपाल पर एक वृद्ध बैठे हुए हैं। यहाँ पे ये देखिए चौपाल बनी हुई है, यहाँ पे एक बुजुर्ग आदमी बैठे हुए हैं। फोर्थ आ जाएगा, पीने के पानी के लिए गांव में हेडपंप लगा हुआ है। ये देखिए बच्चों, ये हेडपंप लगा हुआ है इधर। गांव में खेत, मंदिर आदि बने हुए हैं। ये मंदिर है, ये खेत वगैरह है, ठीक है बच्चों। अब हम आते हैं विविध प्रश्नावली टू, मौखिक प्रश्न। प्रश्न एक है, निम्नलिखित प्रश्नों के बारे में बताइए। नंबर एक, लाल बहादुर शास्त्री को प्रारंभिक शिक्षा के लिए किन किन बाधाओं का सामना करना पड़ा? तो बच्चों उत्तर हो जाएगा, लाल बहादुर शास्त्री के पास नाव वाले की मजदूरी देने के लिए पैसे नहीं थे, अतः उन्हें गंगा नदी रोज तैर करनी तैर कर पार करनी पड़ती थी। जो लाल बहादुर शास्त्री थे उनके पास पैसे नहीं होते थे तो वह नदी को कैसे पार करते थे बच्चों? तैर कर। प्रश्न दो है, अपने यहाँ के विवाह के बारे में बताइए। जो अपने यहाँ पे शादियाँ होती हैं वो कैसी होती हैं? भारतीय परंपरा में विवाह समाज की एक व्यवस्था है। हमारे यहाँ विवाह में काफ़ी धूम धड़ाका, साज सज्जा होती है, बैंड बाजे, बाराती, मंडप, शहनाई आदि कई चीज़ें जुड़ी होती हैं। भारत में किसी का विवाह हो तो दूल्हा दुल्हन दोनों के यहाँ बड़े पैमाने पर भोजन दिया जाता है, है ना। विभिन्न पकवानों से वातावरण महकने लगता है, सभी पकवानों की खुशबू आती है वातावरण में। हमारे यहाँ भी विवाह मंडप में मामा और नारियल दोनों अवश्य रहते हैं। धूमधाम से कन्या की विदाई होती है। प्रश्न तीन है, सच्चा बालक किस महापुरुष की कहानी है? उत्तर है, सच्चा बालक गोपाल कृष्ण गोखले की कहानी है। प्रश्न चार है, पेड़ हमें क्या क्या देते हैं? उत्तर, पेड़ हमें तरह तरह के फल, विभिन्न खुशबू वाले फूल, छाया देते हैं। प्रश्न पाँच है, अगर बच्चों की सरकार बने तो तुम क्या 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 बनना पसंद करोगे और क्यों? उत्तर है बच्चों, अगर बच्चों की सरकार बने तो हम प्रधानमंत्री बनना पसंद करेंगे, क्योंकि देश के हित व विकास के लिए सभी महत्वपूर्ण निर्णय लेने का अधिकार प्रधानमंत्री को होता है। अब देखिए बच्चों, प्रश्न दो है, सही विकल्प बताइए। जय जवान जय किसान किसका नारा था? तो बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा शास्त्री जी का, ठीक है। प्रश्न ख है, श्रवण कुमार के माता पिता का नाम क्या था? तो उनका नाम था शांतनु और भाग्यवती। ग नंबर पे है, पांडव कितने भाई थे? तो कितने थे? पांच। जो धूप में पैदा हो छांव में मर जाए। देखो धूप में पैदा होता है पसीना और छांव में सूख जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? पसीना। अब प्रश्न क्रमांक तीन है बच्चों, इन शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए, यानी कि सही बोलना है, ठीक है। व्यर्थ, विद्यार्थी, प्रारंभिक, उद्योग, विद्यालय। प्रश्न चार है, सही शब्द पर गोला लगाइए। तो देखिए बच्चे, इसमें ये वाला सूर्य सही है, इसमें ये नर्मदा सही है, इसमें ये समुद्र सही है और इसमें ये वाला बाराती सही है। प्रश्न पाँच है बच्चों, किसी एक विषय का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए, ठीक है। वर्षा, मेरा बगीचा, मेरा घर, दादी, इसके ऊपर आपको किसी एक का वर्णन करना है। तो आज हम कर रहे हैं यहाँ पे मेरा बगीचा के बारे में। तो पहला लाइन लिखेंगे, मेरा बगीचा बहुत सुंदर है। बगीचा यानी उद्यान, गार्डन, ठीक है। दूसरा नंबर है, बगीचे में गुलाब, चमेली, मोगरा आदि फूल के पौधे लगे हुए हैं। नंबर तीन, विभिन्न फूलों की खुशबू से बगीचा हमेशा महकता रहता है। नंबर चार, मेरे बगीचे में फूलों के अलावा कई फलों के पेड़ भी हैं, फूल भी हैं और फल भी हैं, ठीक है। पांचवें नंबर पर जाएगा, मेरे बगीचे में एक झूला भी लगा हुआ है।
अब प्रश्न नंबर छः पर आते हैं बच्चों, चित्र का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। ये चित्र दिया गया है, ये बाजार का चित्र है, ठीक है, जिसे हम हाट भी बोलते हैं। तो देखिए पहला है, हाट बाजार में कई तरह की वस्तुओं जैसे फल, मिठाइयाँ, सब्जी की दुकानें लगी हुई हैं। दूसरा हो जाएगा, हाट बाजार में कई लोग अपनी पसंद की वस्तुएं खरीद रहे हैं। तीसरा नंबर है, बच्चे भी बड़ों के साथ हाट बाजार का आनंद ले रहे हैं। ये देखिए बच्चे आए हुए हैं साथ में। चौथा नंबर हो जाएगा, हाट बाजार को कई बल्बों की रोशनी से सजाया गया है। तो बच्चों यह विविध प्रश्नावली यहीं होती है समाप्त। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।